तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास angular की ये लेक्चर सीरीज चल रही है, तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं understanding workflow of an angular app. भाई देखो, इस टॉपिक को ना हम डिफरेंट नाम से जानते हैं। अक्सर आपने देखा होगा flow of execution of angular app, या फिर आर्किटेक्चर Of angular app, या फिर flow of angular app. तो ये सारे जो टॉपिक्स हैं वो इसी लेक्चर के हैं, जिसको हम यहाँ पे क्या कह रहे हैं, understanding workflow of an angular app. मतलब कि angular ऐप काम किस तरह से करती है, मतलब इसके अंदर जितनी भी फाइल्स होती हैं वो किस तरह से आपस में कनेक्ट होती हैं, रिलेट करती हैं, और फिर हमारी जो angular ऐप है वो हमें डिस्प्ले होती है। मतलब भाई देखो, लास्ट लेक्चर के अंदर हमने अपनी फर्स्ट angular ऐप को क्रिएट करना देखा था। तो जब हमने angular ऐप को क्रिएट कर लिया था तो हमारे पास angular ऐप का एक होम पेज आ रहा था। तो वो होम पेज किस तरह से डिस्प्ले हो रहा था, मतलब होम पेज के बैक एंड में कौन-कौन सी फाइल्स हैं जो कि काम कर रही हैं, इस चीज़ को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इस चीज़ को हम बिल्कुल स्टार्टिंग में सीखेंगे ताकि जब हम आगे angular ऐप के साथ काम करेंगे तो हमें कोई भी मुश्किल पेश नहीं आएगी। तो भाई सबसे पहले मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर किसी ने हमारा पार्ट नंबर 4 नहीं देखा तो मैं रिकमेंड करूंगा कि पहले वो वाला लेक्चर देख लो, क्योंकि पिछले लेक्चर के अंदर जो हमने angular ऐप बनाई थी उसी को हम आगे लेके जाएंगे और आज उसके workflow को अंडरस्टैंड करेंगे, समझेंगे। तो ये हमारा पार्ट नंबर 5 और मैं हूं आपका सर मोहम्मद आदिल, और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो भाई यहाँ पे देखो, हम angular ऐप के workflow की बात कर रहे हैं, मतलब उसका flow Of execution की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक डायग्राम से समझाता हूँ, उसके बाद मैं लेके जाऊंगा अपनी उस angular ऐप में जो हमने लास्ट क्लास में क्रिएट की थी। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ। ठीक है, तो भाई यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं आपको एक डायग्राम से समझाने लगा हूँ। आपने ये डायग्राम बहुत गौर से समझनी है, क्योंकि भाई देखो अगर आपको ये डायग्राम समझ में नहीं आई ना, आप कभी भी angular ऐप के साथ काम नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो बी अटेंशन और इस डायग्राम को बहुत अच्छे से समझना है। भाई देखो, हमारी angular ऐप की सबसे पहली फाइल कौन सी एग्जीक्यूट होती है, मतलब हमारी angular ऐप का जो एंट्री पॉइंट होता है वो क्या होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो हमारे पास एक फाइल होती है जिसका नाम है main dot T S. Dot T S मतलब ये टाइपस्क्रिप्ट की फाइल होती है, इसके अंदर टाइपस्क्रिप्ट का कोड होता है। तो ये जो मेन डॉट टी एस की फाइल है ये क्या होती है, ये हमारी angular ऐप का एंट्री पॉइंट होती है। इसका मतलब हमारी angular ऐप का दरवाजा कौन है, ये main dot T S file. मतलब जब भी हम अपनी angular ऐप को रन करते हैं तो सबसे पहले कौन सी फाइल एग्जीक्यूट की जाती है, मेन डॉट टी एस। तभी देखो इसका नाम क्या रखा गया है, मेन, मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। भाई जिस तरह अगर आपने जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ी है, सी शार्प प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ी है, सी लैंग्वेज या सी प्लस प्लस पढ़ी है, तो वहां पे एक मेन मेथड होता था, मेन फंक्शन होता था जो कि सबसे पहले एग्जीक्यूट होता था। तो उसी तरह से हमारी angular ऐप के अंदर ये वाली जो फाइल है जिसका क्या नाम है मेन डॉट टी एस, ये सबसे पहले एग्जीक्यूट होती है। मतलब angular सबसे पहले इस फाइल को एग्जीक्यूट करता है। तो भाई देखो इंटरव्यूज के अंदर भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि angular ऐप का एंट्री पॉइंट क्या होता है, तो आपका जवाब क्या होगा मेन डॉट टी एस। तो भाई देखो ये मेन डॉट टी एस वाली फाइल होती कहां पर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इनसाइड एस आर सी फोल्डर, मतलब देखो हमारा जो प्रोजेक्ट फोल्डर होता है उसके अंदर हमें एक एस आर सी का फोल्डर मिलता है और एस आर सी के फोल्डर के अंदर हमें ये वाली फाइल मिलती है जिसका क्या नाम है मेन डॉट टी एस। तो भाई यहाँ पे आ जाओ, मैं साथ साथ आपको दिखाता जाता हूँ अपने विजुअल स्टूडियो कोड में। तो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। तो ये देखो ये हमारी न्यू ऐप है जो हमने लास्ट क्लास में बनाई थी और ये क्या है, ये न्यू ऐप ही हमारी angular ऐप है। और देखो इसके अंदर बहुत सारे फाइल्स और फोल्डर्स आपको नजर आ रहे होंगे, लेकिन मैंने क्या बताया सबसे पहली फाइल कौन सी है मेन डॉट टी एस। और मेन डॉट टी एस आपको कहाँ मिलेगी, यहाँ पे मिलेगी। देखो एस आर सी का फोल्डर नजर आ रहा है, इसको यहाँ लेफ्ट साइड से एक्सपेंड करो, नीचे आ जाओ और ये देखो ये आपको नजर आ रही है मेन डॉट टी एस, ठीक है। तो सबसे पहले ये वाली फाइल एग्जीक्यूट होती है, तो इस फाइल को मैं ओपन करके रख लेता हूँ, ठीक है। इसको समझाता हूँ अभी, पहले इसको जस्ट मैंने ओपन किया। अब यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। मेन डॉट टी एस के बाद कौन सी फाइल एग्जीक्यूट होती है, यहाँ पे देखो app module. Main dot T S के बाद जो हमारी फाइल एग्जीक्यूट होती है वो है ऐप मॉड्यूल। अच्छा भाई देखो ऐप मॉड्यूल फाइल नहीं है, ऐप मॉड्यूल समझ लो एक नेमिंग कन्वेंशन है, मतलब एक नाम है, लेकिन ऐप मॉड्यूल की फाइल का क्या नाम होता है, यहाँ नीचे देखो app dot module dot T S. और ये वाली फाइल कहाँ पे मौजूद होती है, ये फाइल मौजूद होती है देखो इनसाइड एस आर सी के अंदर एक और फोल्डर होता है ऐप, उसके अंदर ये वाली फाइल होती है जिसका क्या नाम है app dot module dot T S. मतलब भाई देखो मेन डॉट टी एस के बाद ये वाली फाइल एग्जीक्यूट होती है, कौन सी, app dot module dot T S. एक बात याद रखना, ये एक मॉड्यूल फाइल होती है। अभी तक हमने मॉड्यूल्स का कॉन्सेप्ट कवर नहीं किया, उसको आगे जाके हम देखेंगे। तो यहाँ पे आप एक बात अपने माइंड में रखना कि ये ऐप मॉड्यूल कौन सी फाइल है, एक मॉड्यूल फाइल है। हमने इंट्रोडक्शन में डिस्कस किया था कि angular ऐप के अंदर मॉड्यूल्स बनते हैं, तो मॉड्यूल्स क्या होते हैं इसको आगे जाके देखेंगे। तो अब अगर मैं आपको ये दिखाऊं, ये वाली फाइल कहाँ पे होगी, एसआरसी के अंदर एक और फोल्डर होगा ऐप, उसके अंदर हमें ये वाली फाइल मिलेगी। तो यहाँ पे आ जाओ। तो भाई देखो ये एसआरसी है और एसआरसी के अंदर देखो यहाँ पे आपको ऐप फोल्डर नजर आ रहा है, आप इसको एक्सपेंड करो और यहाँ पे देखो सबसे लास्ट में आपको नजर आ रहा है app dot module dot T S. और भाई देखो ये जो ऐप है ना, ये ऐप फोल्डर, इसको मैं क्या कह रहा हूँ, ऐप कंपोनेंट। कंपोनेंट क्या होता है इसको भी हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। तो देखो app dot module main dot T S के बाद, मतलब यहाँ पे देखो मेन डॉट टी एस के बाद कौन सी फाइल एग्जीक्यूट होती है, app dot module dot T S. और ये कहाँ पे मिलेगी आपको, एसआरसी के अंदर ऐप फोल्डर के अंदर। फिर आगे आ जाओ, ऐप मॉड्यूल के बाद क्या एग्जीक्यूट होता है, यहाँ पे देखो ऐप मॉड्यूल के बाद एक फाइल है जिसका नाम है app dot component dot T S. देखो ये भी टाइप स्क्रिप्ट की फाइल है और ये वाली फाइल कहाँ पे मौजूद होती है, देखो ये भी आपको कहाँ पे मिलेगी, एसआरसी के अंदर ऐप फोल्डर है और ऐप फोल्डर के अंदर आपको ये वाली फाइल मिलेगी। तो ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आ जाओ। भाई देखो मेन डॉट ts के बाद पहले मैं ऐप मॉड्यूल यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। और फिर मैंने क्या बताया यहाँ पे, ऐप मॉड्यूल के बाद कौन सी फाइल है, app dot component dot T S, और ये फाइल भी आपको यहीं पे मिलेगी। देखो इसके ठीक ऊपर नजर आ रहा है आपको app dot component dot T S, ठीक है। तो इसको ओपन करते हैं, ठीक है। तो ये हमारी थर्ड फाइल यहाँ पे ओपन हो गई। और एक चीज माइंड में रखना, देखो मैं सीक्वेंस से ओपन कर रहा हूँ, पहले मेन, फिर ऐप मॉड्यूल डॉट ts, फिर ऐप कंपोनेंट डॉट ts। फिर आगे आ जाओ। अब देखो इसके बाद कौन सी फाइल एग्जीक्यूट होगी, इसके बाद जो फाइल एग्जीक्यूट होगी उसका नाम है app dot component dot H T M L. और यहाँ पे देखो अब ये ts फाइल नहीं है, ये एक html फाइल है। html फाइल मतलब आप इसको कह सकते हो ये एक यूजर इंटरफेस के लिए एक फाइल है। और ये कहाँ पे मौजूद होगी, ये भी मौजूद होगी वहीं पे एसआरसी के फोल्डर के अंदर, जो ऐप का फोल्डर है उसके अंदर आपको ये वाली फाइल मिलेगी app dot component dot H T M L. तो अगर आपको दिखा दूं मैं ये फाइल, तो यहाँ पे आ जाओ। तो ये देखो ऐप फोल्डर के अंदर देखो सेकंड लोकेशन पे आपको नजर आ रही है app dot component dot H T M L, इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखो ये फाइल भी यहाँ पे ओपन हो गई। अब आगे आ जाओ। अब भाई देखो ये वाली जो फाइल है ना, ये html की फाइल है। तो भाई अगर मुझे इस html के अंदर कोई css का कोड करना है तो css की फाइल भी हमारे पास इसी ऐप फोल्डर के अंदर मौजूद होती है। और उस फाइल का क्या नाम होता है, app dot component dot C S S. और ये फाइल कहाँ पे होगी, ये फाइल भी हमारे पास एसआरसी के अंदर ऐप फोल्डर में होगी। मतलब भाई देखो ये जो app dot component dot H T M L है ना, इसका html का कोड सारा इस फाइल में होगा और इस फाइल का जो css का कोड है वो हमें इस फाइल से मिलेगा जिसका क्या नाम है app dot component dot C S S. और यहाँ पे आ जाओ, ये भी हमारे पास ऐप फोल्डर में है, ठीक है। तो अगर मैं आपको दिखा दूं, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ, ये देखो सबसे पहली पहली आपको फाइल नजर आ रही है, इसको मैं ओपन करता हूँ और देखो ये अभी बिल्कुल खाली है, मतलब यहाँ पे कोई भी css अभी स्पेसिफाई नहीं हुई भी, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, तो भाई देखो app dot component dot H T M L के बाद कौन सी फाइल एग्जीक्यूट होती है, ये वाली जिसका क्या नाम है इंडेक्स डॉट एचटीएमएल। और index dot H T M L file हमें कहाँ पे मिलेगी, ये हमें मिलेगी सिर्फ एसआरसी के फोल्डर में। मतलब पहले समझो कि एक तो ये वाली फाइल है ऐप मॉड्यूल, और दूसरी है app dot component dot T S, और तीसरी है आपके पास app dot component dot H T M L, और चौथी है app dot component dot C S S. तो ये जो चार फाइल्स है ना, ये हमें कहाँ पे मिलेंगी, ये हमें एसआरसी के अंदर ऐप के फोल्डर में मिलेंगी ये चार फाइल्स। लेकिन यहाँ पे देखो ये जो मेन डॉट ts की फाइल है और इंडेक्स डॉट एचटीएमएल की फाइल है, ये हमें कहाँ मिलेंगी, एसआरसी के फोल्डर के अंदर। मतलब मेन डॉट ts और ये जो इंडेक्स डॉट एचटीएमएल है, ये जैसी आप एसआरसी का फोल्डर ओपन करोगे तो एसआरसी के फोल्डर के अंदर ये दोनों फाइल्स आपको मिल जाएंगी। तो अगर यहाँ पे आ जाओ तो ये देखो मैं ऐप को क्लोज करता हूँ, अभी देखो एसआरसी ओपन हुआ हुआ है, तो यहाँ पे देखो एसआरसी के अंदर ये मेन डॉट ts की फाइल थी और ये देखो इंडेक्स डॉट एचटीएमएल, इसको मैं ओपन करता हूँ तो ये देखो ये है हमारी इंडेक्स डॉट एचटीएमएल फाइल। तो अब अगर यहाँ पे आ जाओ भाई देखो हमारी सबसे लास्ट फाइल ये वाली एग्जीक्यूट होती है इंडेक्स डॉट एचटीएमएल।
और यही वो फाइल है जो हमारी वेबसाइट का यूजर डिस्प्ले करता है। मतलब ये वही फाइल है जो हमारी वेबसाइट के यूजर को नजर आती है। और लास्ट क्लास में आपको याद होगा जब हमने अपनी angular ऐप बनाई थी, तो जब हमने अपनी angular ऐप को रन किया था तो हमें एक होम पेज शो हो रहा था, angular का एक होम पेज शो हो रहा था। वो होम पेज इसी फाइल से आ रहा था जिसका क्या नाम है, index.html। इसका मतलब index.html ये वही फाइल है जो हमें फर्स्ट टाइम ब्राउजर पे रेंडर होती है, डिस्प्ले होती है। लेकिन आप देखो index.html को एग्जीक्यूट करने से पहले देखो कितनी सारी फाइल्स एग्जीक्यूट हो रही हैं। तो ये फ्लो समझना जरूरी है, ये flow Of Execution समझना जरूरी है, ठीक है। तो भाई देखो मैंने सीक्वेंस के साथ सारी फाइल्स को ओपन किया हुआ था। तो अब अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, ठीक है, ये जो मेरी application है angular ऐप, इसको पहले मैं रन करता हूँ। देखो यहाँ से अपना टर्मिनल ओपन करता हूँ, न्यू टर्मिनल पे जाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं कहाँ पर हूँ, अगर आप पाथ देखो डॉक्यूमेंट्स के अंदर angular प्रोजेक्ट्स, और angular प्रोजेक्ट्स के अंदर हमने अपनी angular ऐप का क्या नाम रखा था, न्यू ऐप। और अब मैं अपने सर्वर पे अपनी इस ऐप को रन करता हूं। तो उसके लिए मैंने आपको कमांड बताई थी लास्ट क्लास में, ng serve। ng serve लिख के आप जैसे ही एंटर करोगे ये हमारे पास रन हो जाएगी हमारे ब्राउजर पे। तो यहाँ पे देखो ये रन हो चुकी है हमारे लोकल सर्वर के ऊपर। और देखो यहाँ पे बता रहा है कि भाई आपने अपने ब्राउजर के यूआरएल पे क्या लिखना है, लोकल होस्ट कॉलन 4200, ठीक है। तो मैं आता हूँ अपने ब्राउजर पे, मैं यहाँ पे ब्राउजर यूज करूंगा गूगल क्रोम, ओपन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैंने अपना गूगल क्रोम ओपन किया और यहाँ पे देखो इसके अंदर मैंने पोर्ट नंबर क्या लिखा, लोकल होस्ट 4200। और ये देखो ये आपको होम पेज नजर आ रहा है। और मैंने क्या बताया था, ये जो आपको होम पेज नजर आ रहा है ये है बेसिकली index.html वाली फाइल। कौन सी वाली फाइल, जो हमें सबसे एंड में, जो हमें सबसे एंड में यहाँ पे देखो जो यूजर को डिस्प्ले होती है वो बेसिकली हमारी angular ऐप की सबसे पहली फाइल होती है जो यूजर को नजर आती है, ठीक हो गया। तो भाई अब देखो, अब चलते हैं हम सीक्वेंस के साथ और इसको समझते हैं। भाई देखो मैंने क्या बताया, सबसे पहले कौन सी फाइल एग्जीक्यूट होती है, main.ts। तो अगर मैं आपको main.ts वाली फाइल दिखाऊं, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये सबसे पहली फाइल है, यहाँ पे आपको नजर आ रही होगी। ये देखो, देखो ये टाइप स्क्रिप्ट की फाइल है, लेकिन मैंने आपको क्या बताया था, हमारा जो ब्राउजर होता है वो हमारे टाइप स्क्रिप्ट को नहीं समझता, वो हमारी जावा स्क्रिप्ट को समझता है। इसका मतलब जब भी हम अपनी application को रन करते हैं ना, तो ये जो जितना भी टाइप स्क्रिप्ट का कोड है ये जावा स्क्रिप्ट में कन्वर्ट होता है। तो ये पॉइंट अपने माइंड में रखना, क्योंकि अगर हम अपने टाइप स्क्रिप्ट को जावा स्क्रिप्ट में कन्वर्ट नहीं करेंगे तो कभी भी हमारा ब्राउजर हमारे टाइप स्क्रिप्ट के कोड को नहीं समझ सकता। तो ये देखो ये जितना भी कोड है टाइप स्क्रिप्ट का ये जावा स्क्रिप्ट में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पे अब एक चीज नोटिस करो, मैंने क्या बताया था, main.ts के बाद कौन सी फाइल एग्जीक्यूट होती है, ऐप मॉड्यूल, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप एक चीज नोटिस करो, आप जरा इस लाइन के ऊपर फोकस करो, ये देखो यहाँ पे इंपोर्ट हो रहा है, क्या इंपोर्ट हो रहा है, app.module वाली फाइल। देखो यहाँ पे ts लगाने की जरूरत नहीं है। और इस फाइल को यहाँ पे देखो मैंने एक एलियस के अंदर स्टोर कर दिया जिसका क्या नाम है, ऐप मॉड्यूल। और यहाँ पे देखो नीचे, यहाँ पे आपको एक लाइन का कोड नजर आ रहा होगा, देखो इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, बूटस्ट्रैप मॉड्यूल। बूटस्ट्रैप मॉड्यूल कौन सा है? App module. भाई देखो आप ये बूटस्ट्रैप वो मत समझना जो हमारा यूजर इंटरफेस के लिए जो एक फ्रेमवर्क है, यहाँ पे उसकी बात नहीं हो रही। देखो यहाँ पे बूटस्ट्रैप का मतलब है कौन सा मॉड्यूल सबसे पहले स्टार्ट होगा। जिस तरह भाई देखो आपने कभी विंडोज की होगी तो वहां पे बूटिंग का प्रोसेस होता है, तो बूटिंग के प्रोसेस में क्या होता है, वो स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे बूटस्ट्रैप का मतलब जो मॉड्यूल हमारा स्टार्ट होगा, किक स्टार्ट होगा, वो कौन सा होगा? App module. भाई जिस तरह हम बाइक को स्टार्ट करने के लिए क्या करते हैं, किक लगाते हैं, तो समझ लो हमारी angular ऐप यहाँ पे मेन डॉट टी एस के बाद किसको इनिशिएट कर रही है, ऐप डॉट मॉड्यूल को इनिशिएट कर रही है। हम चाहें तो यहाँ पे कोई दूसरा मॉड्यूल भी रख सकते हैं, लेकिन वो रिक्वायरमेंट के हिसाब से होता है, हर जगह नहीं होता। और देखो इस ऐप मॉड्यूल को मैंने यहाँ पे बूटस्ट्रैप करवाने से पहले, मतलब स्टार्ट करवाने से पहले इसको यहाँ पे मैंने इंपोर्ट किया है, क्योंकि अगर मैं इसको इंपोर्ट नहीं करूंगा तो इसको मैं यहाँ पे यूज भी नहीं कर पाऊंगा। और ये देखो इसको मैं कहां से इंपोर्ट कर रहा हूं, app dot module dot T S, और फिर इस एलियस के अंदर स्टोर कर रहा हूं, और फिर इस एलियस को मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूं। ठीक है, तो ये हो गई हमारी सेकंड फाइल। और फिर देखो मैंने आपको बताया था फिर कौन सी फाइल है, मेन डॉट टी एस के बाद ऐप डॉट मॉड्यूल। तो यहाँ पे आ जाओ, ये देखो हमारी सेकंड फाइल है ऐप डॉट मॉड्यूल। तो अब इसके अंदर जरा देखो क्या हो रहा है। तो भाई अब जरा इस फाइल के ऊपर फोकस करो। भाई यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो आपको टॉप पे इंपोर्ट्स नजर आ रहे हैं ना, ये बेसिकली पता है क्या है, ये मॉड्यूल्स हैं। हम मॉड्यूल्स को इंपोर्ट करते हैं। भाई देखो सेम उसी तरह जिस तरह हम लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करते हैं दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर, जिस तरह अगर आपने सी शार्प देखा हो, जावा देखा हो, सी प्लस प्लस या सी लैंग्वेज में देखा हो, तो वहां पे हम कुछ चीजें टॉप पे इंपोर्ट किया करते थे। तो यहाँ पे भी वही काम हो रहा है कि जो चीज हमें चाहिए उसको सबसे पहले हम इंपोर्ट करते हैं और उसका कोई नाम सेट करते हैं और फिर उसके नाम को हम यूज करते हैं जिसको हम एलियस कहते हैं। तो ये बेसिकली क्या है, मॉड्यूल्स हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये जो ऐप मॉड्यूल वाली फाइल है इसके अंदर यहाँ पे देखो आपको एक डायरेक्टिव नजर आ रही होगी एनजी मॉड्यूल, और इसके अंदर देखो डेक्लेरेशंस का एक एरे है, और एरे के अंदर आप एक चीज नोटिस करो कौन सा कंपोनेंट पास हुआ हुआ है, ऐप कंपोनेंट। और ये ऐप कंपोनेंट किसकी बात कर रहा है, यहाँ पे देखो, ये देखो मैंने क्या बताया था, ऐप मॉड्यूल के बाद क्या एग्जीक्यूट होता है, app dot component dot T S. तो app dot component dot T S यहाँ पे किसको कह रहा हूं मैं, ऐप कंपोनेंट को। तो मतलब यहाँ पे देखो कि ऐप मॉड्यूल के बाद कौन सी फाइल एग्जीक्यूट होती है, ऐप कंपोनेंट वाली, मतलब ये वाली। तो इसका मतलब आगे जाके हम जितने भी कंपोनेंट्स बनाएंगे उसको हमें इस मॉड्यूल के अंदर, इस डेक्लेरेशंस के एरे के अंदर लाजमी यहाँ पे रखना पड़ेगा, क्योंकि हम एक angular ऐप के अंदर मल्टीपल कंपोनेंट बना सकते हैं, ये अलाउड है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो अब कौन सी फाइल है यहाँ पे, app dot component dot T S. तो अब मैं इसको ओपन करता हूँ, यहाँ पे देखो लेफ्ट साइड में आपको नजर आ रहा होगा app dot component dot T S, इसको ओपन करते हैं।
तो भाई अब यहाँ पे देखो, भाई देखो ये जो app dot component dot T S वाली फाइल होती है ना, बेसिकली ये एक क्लास होती है। देखो आपको नजर आ रहा है ये ऐप कंपोनेंट क्या है, एक क्लास है, ठीक है। और इसके अंदर देखो एक वेरिएबल बना हुआ है, एक प्रॉपर्टी बनी हुई है जिसका क्या नाम है, टाइटल, और इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, न्यू ऐप। और यहाँ पे देखो इससे पहले, इस क्लास से पहले यहाँ पे आपको ये कुछ कोड नजर आ रहा होगा, इसको हम कहते हैं डेकोरेटर। ये टाइप स्क्रिप्ट का एक डेकोरेटर फंक्शन कहलाता है। और डेकोरेटर फंक्शन क्या करता है, हमारे कंपोनेंट को कुछ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। और देखो इस कंपोनेंट डेकोरेटर को मैंने सबसे पहले यहाँ पे क्या किया है, इंपोर्ट किया है। तो भाई यहाँ पे देखो ये जो हमारे पास डेकोरेटर फंक्शन है कंपोनेंट का, इसके अंदर तीन चीजें हैं, एक सिलेक्टर है, एक टेम्पलेट यूआरएल है और एक स्टाइल यूआरएल्स है। मतलब भाई देखो यहाँ पे देखो मैंने आपको क्या बताया था कि ऐप डॉट कंपोनेंट वाली फाइल के बाद कौन सी फाइल एग्जीक्यूट होती है, app dot component dot H T M L, और इसके साथ कौन सी फाइल कनेक्ट होती है css की, app dot component dot C S S. तो अगर आप यहाँ पे देखो ये सेकंड लाइन देखो, इसमें बता रहा है कि भाई जो आपको टेम्पलेट उठाना है, जो आपको html का टेम्पलेट यूज करना है, वो कौन सी फाइल में से करना है, app dot component dot H T M L. और फिर क्या बता रहा है, इसकी जो css फाइल है, देखो इसकी css फाइल का क्या नाम है, app dot component dot C S S. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो सही तरह फ्लो चल रहा है, app dot component dot T S के बाद app dot component dot H T M L और फिर इसके साथ ये वाली फाइल मौजूद होती है, ठीक है। तो भाई यहाँ पे देखो अभी मैं अपनी कौन सी फाइल में हूँ, app dot component dot T S के अंदर। तो देखो यहाँ पे क्या बता रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि भाई ये वाली जो टेम्पलेट फाइल है ना, ये जो html फाइल है, ये कौन से सिलेक्टर के ऊपर भेजी हुई है जिसका क्या नाम है, ऐप रूट। इसका मतलब ये html फाइल है और ये इसकी css है। तो ये html फाइल कहाँ पे भेजी हुई है, ऐप रूट पे। तो अब जरा कॉन्सेप्ट समझना, मैंने आपको क्या बताया था कि app dot component dot H T M L के बाद कौन सी फाइल एग्जीक्यूट होती है, index dot H T M L. तो भाई यहाँ पे देखो, अगर मैं अब आपको ये वाली फाइल दिखाऊं, कौन सी, app dot component dot H T M L, तो यहाँ पे आ जाओ। तो ये देखो ये app dot component dot H T M L देखो यहाँ पे ओपन हुआ हुआ है। लेकिन आप एक चीज नोटिस करो, देखो यहाँ पे कितना सारा कोड है। मैं इसको जरा नीचे लेके जाता हूँ, ये देखो ये css का कोड आपको नजर आ रहा है। और अगर मैं थोड़ा सा और नीचे जाऊं, इसके अंदर आपको html का कोड भी देखने को मिलेगा। देखो ये सारी css है, और नीचे आ जाओ, ये देखो ये सारा html का कोड है, नजर आ रहा है आपको, देख रहे हो, सारा ये html का कोड है। और अब आपको मजे की बात बताऊं, ये जो सारा कोड है ये हमारी angular ऐप के होम पेज का कोड है। कौन सा होम पेज, जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाया था, ये वाला होम पेज। इसका जितना भी कोड है ये सारा का सारा कहाँ पे मौजूद है, इस index dot H T M L वाली फाइल के अंदर मौजूद है। मतलब देखो मैं आपको ऊपर लेके चलता हूं, तो यहाँ पे देखो आपको ये नजर आ रहा है एक इमेज है बिल्कुल स्टार्टिंग में और स्पैन के अंदर वेलकम लिखा हुआ है। तो अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, ये देखो टॉप में देखो, ये आपको एक इमेज नजर आ रही है angular ऐप का, ये जो लोगो है, और इसके आगे देखो क्या लिखा हुआ है, वेलकम। तो ये कहां से आ रहा है? ये बेसिकली आ रहा है यहां से, जो स्पैन के अंदर मैंने लिखा है। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा एक्सपेंड कर देता हूं, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूं वेलकम टू angular, ठीक है, और जैसे ही इसको लिखकर मैं सेव करता हूं, कंट्रोल एस करता हूं, अपने ब्राउजर पे आता हूं, तो देखना यहाँ पे देखो क्या रिजल्ट आ गया, वेलकम टू angular. इसका मतलब ये वाला जो पूरा html का कोड है, css का कोड है, ये सारा कहां से आ रहा है? ये आ रहा है यहां से, app dot component dot H T M L में से। समझ में आ रहा है आपको? और भाई देखो अगर मैं ये सारा कोड यहां से रिमूव कर दूं, देखो ये सारा कोड मैं कंट्रोल ए करता हूं और बैक स्पेस करके देखो ये मैंने सारा कोड हटा दिया। तो अगर मैं इसको सेव करूंगा और ब्राउजर पे आप देखोगे तो ये देखो ये पूरा का पूरा हमारे पास पेज ब्लैंक हो गया। समझ में आ रहा है? अगर मैं इसको वापस ले आता हूं थोड़ी देर के लिए, ठीक है, कंट्रोल जेड करता हूं, सेव करते हैं, तो ये सारा कोड क्या होगा, यहाँ पे वापस आ जाएगा। देखना, देखो सारा कोड वापस आ गया, समझ में आ रहा है? और एक और चीज अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, इस फाइल के कोड में नीचे आ जाओ, यहाँ पे देखो आपको एक लाइन नजर आ रही होगी, टाइटल ऐप इज रनिंग, मतलब यहाँ पे क्या लिखा है, ऐप इज रनिंग, और इससे पहले देखो डबल कर्ली ब्रैकेट में एक वेरिएबल है टाइटल। ये टाइटल वेरिएबल पता है कहां से आ रहा है? देखो ये आ रहा है यहां से, ये जो हमारे पास फाइल है ना app dot component dot T S, देखो इसके अंदर ये जो क्लास है इसके अंदर एक प्रॉपर्टी बनी हुई है, ठीक है, प्रॉपर्टी भी कह सकते हो, वेरिएबल भी कह सकते हो। और इसके अंदर देखो क्या लिखा हुआ है, न्यू ऐप। इसका मतलब ये जो टाइटल वाला वेरिएबल है ये मैं कहां पे पास कर रहा हूं, अपने app dot component dot T S से app dot component dot H T M L में पास कर रहा हूं। तो यहाँ पे देखो इसका मतलब यहाँ टाइटल में हमें क्या डिस्प्ले होगा, न्यू ऐप इज रनिंग, ठीक है। तो अगर मैं इसका रिजल्ट आपको दिखाऊं, ठीक है, सेव करते हैं, यहाँ पे आ जाओ, ये देखो ये आपको नजर आ रहा है जहां मेरा माउस है, देखो क्या लिखा है, new app app is running. तो मतलब टाइटल में मैं जो भी लिखूंगा वो यहाँ पे आ जाएगा। तो अगर देखो मैं यहाँ पे जाता हूँ app dot component dot T S में, और अगर मैं यहाँ पे टाइटल के अंदर अपने चैनल का नाम लिख देता हूं, मैं कहता हूं लर्निंग नेवर एंड्स, ठीक है, इसको सेव करते हैं और ब्राउजर पे आता हूं, तो ये देखो न्यू ऐप की जगह अब यहाँ पे क्या डिस्प्ले हो रहा है, लर्निंग नेवर एंड्स। समझ में आ रहा है? तो मतलब आपको इसका फ्लो समझ में आ रहा होगा, ठीक है। और मैंने आपको क्या बताया कि भाई ये जो app dot component dot H T M L है इसके साथ एक css की फाइल भी अटैच होती है। लेकिन भाई देखो ये जो app dot component dot H T M L की css है ना वो सारी यहीं पे लिखी हुई है, देख रहे हो, सारी यहीं पे टॉप पे लिखी हुई है, मतलब दूसरी फाइल को यूज नहीं किया गया यहाँ पे। और फिर मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे देखो मैंने क्या बताया कि app dot component dot H T M L का जितना भी डेटा है वो सारा कहाँ पे जाता है, index dot H T M L में।
क्योंकि भाई देखो मैंने क्या बताया कि index.html यही वाली फाइल यूजर को डिस्प्ले होती है, लेकिन भाई देखो मैं तो चेंजिंग यहाँ पे कर रहा था, app.component.html में कर रहा था, इस फाइल को तो मैंने अभी तक यूज ही नहीं किया। भाई देखो अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे इस फाइल को ओपन करता हूँ index.html को, और ये हमें कहाँ पे मिलेगी, ये हमें मिलेगी हमारे एसआरसी के फोल्डर में, ठीक है। नीचे आ जाओ, ये देखो main.ts के ठीक ऊपर, इसको मैं ओपन करता हूँ यहाँ से। तो अब यहाँ पे देखो भाई, देखो ये वाली फाइल देखो इसके अंदर बहुत थोड़ा सा कोड है, लेकिन इसकी बॉडी के अंदर यहाँ पे देखो एक कस्टम html का टैग आपको नजर आ रहा होगा जिसका क्या नाम है, ऐप रूट। और मैंने क्या बताया, यही वाली फाइल यूजर को डिस्प्ले होती है, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, ये जो आपको होम पेज नजर आ रहा है ना, ये पता है कौन डिस्प्ले करवा रहा है आपको, ये डिस्प्ले करवा रही है ये वाली फाइल जिसका नाम है index.html। लेकिन भाई यहाँ पे देखो इस फाइल के अंदर तो सिर्फ और सिर्फ एक टैग है, लेकिन भाई देखो इस टैग के अंदर सारा डेटा आ रहा है कहां से, app.component.html में से। किस तरह से आ रहा है भाई, यहाँ पे देखो मैं इस फाइल में चलता हूं जिसका क्या नाम है app.component.ts। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे अब जरा पहली लाइन देखो, सेलेक्टर, सेलेक्टर के अंदर क्या है, ऐप रूट। अब देखो यहाँ पे हो पता है क्या रहा है, जरा गौर से सुनना। देखो यहाँ पे कह रहा है कि भाई ये जो html है ना, ये आपको कौन से सेलेक्टर के अंदर ऐड करनी है, ऐप रूट में। और ये वाला सेलेक्टर कहाँ पे यूज हुआ हुआ है, हमारी index.html वाली फाइल में, यहाँ पे यूज हुआ हुआ है। तो तभी क्या हो रहा है, यहाँ पे देखो, तभी हमारे पास ये हो रहा है कि ये जो app.component.html का जितना भी डेटा है ये ऐप रूट के पास जा रहा है। और ऐप रूट कहाँ पर है, ऐप रूट है हमारे पास index.html के अंदर। इसका मतलब ये html का जो भी आपको angular का ये जो होम पेज नजर आ रहा है ना, ये आपको डिस्प्ले कौन करवा रहा है, ये आपको डिस्प्ले करवा रहा है ये वाला पेज जिसका क्या नाम है index.html। इसका मैं आपको प्रूफ भी दे देता हूँ। प्रूफ किस तरह से दूंगा, यहाँ पे देखो, अभी देखो ये जो हमारा पेज है इसके टॉप पे देखो टाइटल में क्या लिखा हुआ है, न्यू ऐप। इस न्यू ऐप की जगह मैं अपना नाम लिखता हूँ, तो वो कैसे लिखूंगा, यहाँ पे देखो, ये देखो ये जो index.html है यहाँ पे देखो टाइटल में क्या लिखा हुआ है, न्यू ऐप, और यही आपको यहाँ पे नजर आ रहा है हमारे angular के अंदर, ठीक है, जो होम पेज है इसका। तो मैं इसके अंदर यहाँ पे चेंजिंग करता हूँ, ठीक है, इसके अंदर मैं अपना नाम लिखता हूँ, ठीक है, इसके अंदर मैं अपना नाम लिखता हूँ और मैं कह देता हूँ मोहम्मद आदिल, ठीक है। इसको सेव करते हैं और इसका रिजल्ट अब आपको दिखाता हूँ ब्राउजर पे, ठीक है। देखो मैंने सेव कर दिया लेकिन रिजल्ट अभी भी यहाँ पे नहीं आया, तो आप क्या करो एक दफा इसको रिफ्रेश कर दो। तो ये देखो जैसे ही रिफ्रेश किया यहाँ पे देखो न्यू ऐप की जगह क्या आ गया, मोहम्मद आदिल। और ये मैंने कहाँ पे लिखा था, ये मैंने यहाँ पे लिखा था इसके टाइटल के अंदर। तो भाई देखो इस बात से ये साबित हुआ कि जो ऐप डॉट कंपोनेंट वाला ये जितना भी कोड है, ठीक है, ये कहाँ पे ऐड किया जा रहा है, ये ऐड किया जा रहा है हमारी इस फाइल के अंदर इस जगह पे।
कौन सी जगह पे? इस जगह पे जिसका नाम है ऐप रूट। और यही यहाँ पे बताया हुआ था app dot component dot T S के अंदर कि भाई देखो ये जो html का टेम्पलेट है इसको कहाँ पे, कौन से सिलेक्टर में ऐड करना है, ऐप रूट में, और फिर इस सिलेक्टर को कहाँ पे यूज किया गया है, यहाँ पे हमारी index dot H T M L वाली फाइल के अंदर as a H T M L tag. और याद रखना ये html का कोई टैग नहीं है, कोई बिल्ट इन टैग नहीं है, ये हमारा कस्टम बनाया हुआ टैग है। angular के अंदर हम यहाँ पे इस तरह से अपना कस्टम html का टैग बना सकते हैं किसी भी कंपोनेंट को कॉल करने के लिए, ठीक है। तो इसका फ्लो आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। तो भाई देखो अब ये डायग्राम आपको समझ में आई होगी, ये वाली डायग्राम, ये है इसका कंप्लीट फ्लो। ये क्या है, इसका कंप्लीट फ्लो है। भाई देखो अगर ये फ्लो आप समझ जाओगे ना, angular ऐप के साथ काम करना बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। भाई देखो मैं समझ सकता हूं कि एक बिगिनर को ये पूरा फ्लो एकदम से समझना थोड़ा सा मुश्किल होगा। आप इसी वीडियो को बार बार थोड़ा सा रिपीट करके देखो, रिवाइंड करके देखो और इसकी प्रैक्टिस करो। मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और भाई यहाँ पे देखो मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे जो जितनी भी डिफरेंट फाइल्स बताई मैंने आपको, app dot module dot T S, app dot component dot T S और ये जो app dot component dot H T M L थी, ये सारी फाइल्स हमें कहाँ पे मिलती है, ऐप के फोल्डर में। तो यहाँ पे आ जाओ, ये जो मैंने आपको ऐप का फोल्डर दिखाया था, ये देखो एस आर सी के अंदर ऐप, तो ये ऐप क्या है, ये हमारे पास है एक कंपोनेंट और ये हमारे पास रूट कंपोनेंट है जो हमें बिल्ट इन मिलता है जब भी हम अपनी angular ऐप क्रिएट करते हैं। और देखो इसके अंदर कुछ फाइल्स हैं, css फाइल है, html फाइल है, और यहाँ पे देखो एक फाइल है जिसको हमने डिस्कस नहीं किया, जिसका क्या नाम है, app dot component dot spec dot T S. भाई देखो इस फाइल को हम तब यूज करते हैं जब हम अपने कंपोनेंट की टेस्टिंग करते हैं, लेकिन अभी तक टेस्टिंग का हमने कोई काम नहीं किया, इसको आगे जाके देखेंगे फ्यूचर में। तो अगर आप इस फाइल को अभी डिलीट भी कर देते हो ना तो कोई इशू नहीं है, लेकिन मैं इसको डिलीट नहीं कर रहा, इसको यहीं पे रहने देते हैं ताकि आपको पता हो कि कौन-कौन सी फाइल्स एक कंपोनेंट फोल्डर के अंदर हमें मिलती हैं। ठीक हो गया। अब यहाँ पे देखो ये जो कंपोनेंट है इसके बारे में थोड़ा सा बताना चाह रहा हूँ। देखो ऐप, ऐप को मैं क्या कह रहा हूँ, ऐप को मैं कह रहा हूँ कंपोनेंट, और कंपोनेंट क्या होता है यहाँ पे देखो इसकी छोटी सी definition, it is a view और building block which can be reused. मतलब ये जो कंपोनेंट है, कंपोनेंट होता क्या है, एक व्यू होता है। व्यू मतलब आपका एक html का पोर्शन आप कह सकते हो, एक html का कोड कह सकते हो, और एक बिल्डिंग ब्लॉक होता है जिसको यूज करके हम अपनी सिंगल पेज application डेवलप करते हैं, विच कैन बी रीयूज, इसको हम बार-बार रीयूज भी कर सकते हैं। देखो भाई इसका जो प्रैक्टिकल है वो मैं आपको अपने नेक्स्ट लेक्चर में कराऊंगा, क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर होगा हमारा कंपोनेंट्स से रिलेटेड। ठीक है, ठीक है, तो उम्मीद करता हूं अब आपको ये जो पूरा डायग्राम है अच्छे समझ में आ गया होगा। तो अब आगे आ जाओ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैं आपको बता देता हूं। देखो सबसे पहला important point, every angular app has one module file called app module slash root module. मतलब भाई देखो जब भी आप कोई भी angular app first time create करते हो ना, उसके अंदर पहले से एक मॉड्यूल फाइल ऐड होती है और उसका क्या नाम होता है, ऐप मॉड्यूल। और ये जो ऐप मॉड्यूल है इसको रूट मॉड्यूल भी कहा जाता है, क्योंकि ये सबसे पहली मॉड्यूल फाइल होती है, रूट होती है, और इसी के अंदर हमारा वो ऐप कंपोनेंट होता है। मतलब यहाँ पे देखो second point, Every angular app has one pre defined component called app component, मतलब जिसको हम ऐप कंपोनेंट कहते हैं, और वो हमारा रूट कंपोनेंट होता है। इसका मतलब हम जितने भी अपने कस्टम कंपोनेंट्स बनाएंगे वो सारे इस ऐप कंपोनेंट के अंदर बनेंगे। ये मैं आगे आपको प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा। तो बस एक पॉइंट याद रखो कि भाई एक मॉड्यूल फाइल ऐड होती है आपके angular प्रोजेक्ट में और एक कंपोनेंट फाइल ऐड होती है। कंपोनेंट फाइल जो होती है उसका नाम होता है ऐप कंपोनेंट, जिसको रूट कंपोनेंट भी कहा जाता है, और मॉड्यूल फाइल जिसको ऐप मॉड्यूल भी कहा जाता है और वो रूट मॉड्यूल कहलाती है। फिर आ जाओ next point, angular app can have one और मोर मॉड्यूल्स, मतलब आपकी angular ऐप के अंदर एक या एक से ज्यादा मॉड्यूल्स भी हो सकते हैं। और याद रखना हर एक मॉड्यूल हर एक फीचर को रिप्रेजेंट करता है। जिस तरह यूजर, यूजर के लिए आप एक अलग मॉड्यूल बना सकते हो, एडमिन के लिए आप अलग मॉड्यूल बना सकते हो, ऑथेंटिकेशन के लिए आप अलग मॉड्यूल बना सकते हो, मतलब अलग-अलग मॉड्यूल्स बना के आप काम करोगे। और याद रखना हर मॉड्यूल के अंदर एक या एक से ज्यादा कंपोनेंट्स होते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, modules can have one और मोर कंपोनेंट्स एंड सर्विसेज। मतलब देखो मॉड्यूल के अंदर आप एक या एक से ज्यादा कंपोनेंट्स भी बना सकते हो और उसके अंदर एक या एक से ज्यादा सर्विसेज भी बना सकते हो। मतलब मॉड्यूल्स के अंदर कंपोनेंट्स भी हो सकते हैं और सर्विसेज भी हो सकती हैं। सर्विसेज क्या होती हैं इसको भी हम फ्यूचर में देखेंगे। यहाँ पे देखो next point, components have HTML and class. मतलब भाई देखो कंपोनेंट्स के अंदर html होता है जो कि मैंने आपको दिखाया था app dot component dot H T M L था, और उसके अंदर एक क्लास भी होती है जो कि मैंने आपको app dot component dot T S में दिखाया था। मतलब यहाँ पे देखो, देखो ये आपको नजर आ रहा होगा app dot component dot H T M L. देखो इसके अंदर सारा क्या है, इसके अंदर सारा html का कोड है, html css का कोड है। और ये वाली जो फाइल थी app dot component dot T S, इसके अंदर देखो क्या बता रहा है कि ये एक क्लास भी है। और भाई देखो यहाँ पे क्या बता रहा है कि भाई ऐप कंपोनेंट एक क्लास है, लेकिन ये जो कंपोनेंट डेकोरेटर फंक्शन है ना, इसकी वजह से हम इसको नॉर्मल क्लास नहीं कहेंगे बल्कि हम इसको कंपोनेंट कहेंगे। मतलब जहां पे भी आपको ये कंपोनेंट डेकोरेटर देखने को मिले तो इसका मतलब समझ जाना कि भाई ये जो क्लास है ये नॉर्मल क्लास नहीं है टाइपस्क्रिप्ट की या जावास्क्रिप्ट की, ये आपके पास एक कंपोनेंट है और कंपोनेंट की जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे इस डेकोरेटर फंक्शन के अंदर डिस्प्ले कराई जाती है। और डेकोरेटर फंक्शन मैंने आपको क्या बताया, एक टाइपस्क्रिप्ट का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो एक पॉइंट यहाँ पे क्या बता रहा था कि मॉड्यूल्स के अंदर आपके पास एक या एक से ज्यादा कंपोनेंट्स और सर्विसेज हो सकते हैं। जिस तरह मैंने आपको यहाँ पे डायग्राम में बताया कि भाई देखो मेन डॉट टी एस के बाद ऐप मॉड्यूल चलती है और ऐप मॉड्यूल के बाद हमारा ऐप डॉट कंपोनेंट चलता है। इसका मतलब ऐप डॉट कंपोनेंट किसके अंदर मौजूद है, ऐप मॉड्यूल के अंदर मौजूद है। मतलब ऐप कंपोनेंट को स्टार्ट कौन कर रहा है, ऐप मॉड्यूल, ठीक है। तो ये है इसका कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे।
तो अब हमारा लेक्चर यहाँ पे हो गया कंप्लीट। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को ज़रूर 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 सब्सक्राइब करना। तो भाई ये था हमारा पार्ट नंबर फाइव। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर इस लेक्चर के अंदर कोई भी कंफ्यूजन है कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछ लेना। तो उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर समझ में आया होगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में। मुझे अपनी दुआ में याद रखना। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।